दोस्तों, इंडिया में अब इंटरकास्ट मैरिज एक आम बात हो गई है, लेकिन सवाल ये उठता है कि इंटरकास्ट मैरिज करने के बाद क्या किसी महिला की कास्ट भी चेंज हो जाती है? इसी मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने 2018 में Sunita Singh versus state of UP case में एक अपना अहम फैसला सुनाया था, जो कि बाकी केसेस के लिए एक गाइडलाइन की तरह काम करता है। इस केस की सुनवाई जस्टिस मोहन एम शांतानुगोदर की बेंच कर रही थी। ये एक ऐसा केस है जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने अपना अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि किसी भी इंसान की जाति उसकी जन्म से डिसाइड होती है। एक इंसान किस घर में और किस जाति में पैदा हुआ है वही उसकी ओरिजिनल कास्ट मानी जाएगी। वो चाहे तो अपनी जाति को नहीं बदल सकता। ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने क्यों कहा, आइए जानते हैं। ये मामला सुनीता सिंह का है, जिनका जन्म अग्रवाल फैमिली में हुआ और अग्रवाल कास्ट जनरल कैटेगरी में आती है। लेकिन सुनीता ने जाटव, जो कि दलित कैटेगरी में आते हैं, उनसे शादी कर ली। सुनीता ने शादी के बाद अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी बनवा लिया और इतना ही नहीं, अपनी डिग्रीज और कास्ट सर्टिफिकेट की हेल्प से केंद्रीय विद्यालय में पीजीटी की नौकरी भी हासिल कर ली। और जाहिर सी बात है, ये नौकरी उन्हें आरक्षण के ग्राउंड्स पर मिली थी। वो 21 साल तक बिना रोक टोक ये नौकरी करती रही। फिर किसी ने इस दौरान उनकी शिकायत कर दी और मामले की जांच हुई, जिसके बाद सुनीता का जाति प्रमाण पत्र रद्द कर दिया गया और जाति प्रमाण पत्र रद्द होने के बाद केंद्रीय विद्यालय ने भी उन्हें नौकरी से बर्खास्त कर दिया, जिसके बाद सुनीता ने इसे कोर्ट में चुनौती दी और ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया। सुप्रीम कोर्ट ने इस केस में साफ तौर पर यह कहा कि जाति जन्म से होती है, शादी करके जाति नहीं बदल जाती। इसीलिए सुनीता सिंह को आरक्षण का बेनिफिट देने से उन्होंने मना कर दिया। शादी के बाद विवाहित महिलाओं की जाति बदल जाती है या फिर नहीं, इस बहस के रिलेशन में कोर्ट्स बार बार एक ही फैसले पर अड़ी रहती है। लेकिन अभी भी लोगों में इस बात को लेकर बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग है, अज्ञानता बनी हुई है। कोर्ट का कहना है कि एक व्यक्ति की जाति उसके पिता से होती है, ना कि पति से। इस जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।